हेलो दोस्तों, welcome back to Aiza creation. और आज हम क्या करेंगे कि ये जो छोटे छोटे टेसल्स हमने बनाए हैं इसकी हेल्प से हम एक कुर्ती को डिज़ाइन करेंगे। तो यहाँ पर हमने क्या किया है कि एक Naira Cut Kurti रेडी की है। जैसे कि आप देख सकते हो कि ये हमने एक नायरा कुर्ती रेडी की है और इसके जो एजेस है, इसके जो चाक है, इस पर हमने सिर्फ सिंपल लेस लगाई है। अब हम इसका जो दामन है उसे भी थोड़ा डिज़ाइनर लुक देंगे। तो चलिए इसे बनाने के लिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर हमने ये एक ग्रीन कलर का फैब्रिक लिया है। इसकी जो लेंथ और विड्थ है वो हमारी 3.5 इंच है। तो इस तरह से जो फैब्रिक के पीस है वो हमें बहुत सारे लेने हैं। अभी हम क्या करेंगे कि यहाँ पर एक लटकन बनाएंगे। तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे कि ये एक डोरी भी लेंगे और इसे हम पहले यहाँ पर ट्रायंगल शेप में फोल्ड करेंगे। उसके बाद में हमें एक और फोल्ड करना है और इस तरह से एक और फोल्ड करना है। इसके बाद में हम क्या करेंगे कि डोरी को बीच में लगाएंगे और यहाँ पर इसे एक और फोल्ड करके हम यहाँ पर इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से हमें ये सिलाई लगा लेनी है। ये हमने सिलाई लगा ली है। जो भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर लेंगे। तो इस तरह से सिंपली हमें ये एक्स्ट्रा वाला फैब्रिक कट कर लेना है। अभी हम क्या करेंगे कि इसे हम फ्लिप कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो कि हमने इसे फ्लिप कर लिया है। सेम इसी तरह से हम ये लटकन बनाएंगे यहाँ पे ये पूरे फैब्रिक से। तो यहाँ पर हमने ये पूरे फैब्रिक से लटकन बना ली है। आप देख ही सकते हो कि हमने कितनी सारी बनाई है, क्योंकि हम इसके फ्रंट और बैक दोनों साइड में इसे अटैच करेंगे। तो चलिए अब हम कुर्ती में इसे अटैच करते हैं। तो यहाँ पर हमने ये जो नायरा कुर्ती ली है उसके दामन लेंगे हम, क्योंकि इसका जो दामन है वो हमारा आ, कट वर्क में है। तो ये तो हमारे चाक हो गए। इस पर जो हमने लेस लगाई है वो भी हमने ग्रीन कलर की ही लगाई है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसका ये जो दामन है ये हमारा कटवर्क वाला है। तो इसका जो सेंटर वाला पॉइंट होता है ना, वहाँ पर हमें इस लटकन को अटैच करनी है। तो यहाँ पर हमने ये दो अटैच कर ली है आपको बताने के लिए कि इस तरह से जो सेंटर वाला पॉइंट है इसका यहाँ पर हमें इसे अटैच करना है। तो अब हम क्या करेंगे कि हमने ये जो एक्स्ट्रा डोरी थोड़ी सी छोड़ी थी उसकी हेल्प से हम यहाँ पे इसे अटैच कर लेंगे। तो हमें कुछ इस तरह से इसे फोल्ड करना है और यहाँ पर हम सिंपल इस तरह से यहाँ पे ये कॉर्नर पे रखेंगे और सुई धागे की हेल्प से हम इसे अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें ये सुई धागे की हेल्प से इसे अटैच कर लेना है।
तो यहाँ पर हमने इसे मजबूती के साथ में अटैच कर लिया है और सेम इसी तरह से हम पूरे फ्रंट और बैक दोनों साइड में ये जो लटकन बना के हमने रेडी की है इसे हम अटैच कर लेंगे। तो ये रहा हमारे कुर्ती का फाइनल लुक, जो बनने के बाद में कितनी सुंदर लग रही है, आप देख ही सकते हो। आप भी आपके बेबी के लिए इस तरह की कुर्ती एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये पहनने में बहुत ज़्यादा स्टाइलिश लगती है। और ये जो Naira kurti हमने रेडी की है इसके वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप ये कुर्ती देखना चाहते हो कि हमने किस तरह से डिटेल में बनाई है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर क्लिक करके इसे डिटेल में देख सकते हो। और इसी के साथ साथ हमने क्या किया है कि यहाँ पर हमने ये circularplazo भी रेडी किया है। अगर आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो पूरा देखने के लिए थैंक यू।